घर की छोटी बहू नम्रता को अपने ससुराल में आए हुए दो हफ़्ते हो गए हैं। वह अपने ससुराल में काफ़ी खुश है। ऐसा नहीं है कि उसकी ज़िंदगी में परेशानियाँ नहीं हैं, लेकिन बात यह है कि वह काफ़ी समझदार और सहनशील स्वभाव की लड़की है। लेकिन उसे तो आने वाली परेशानियों का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। खैर, नम्रता अभी घर के गार्डन में फूल लगा रही है। तभी नम्रता का देवर आकाश पीछे से आकर उसे डरा देता है। आ!
<laughs> क्यों भाभी, डर गई ना आप? <laughs>
<laughs> क्यों नहीं? आप बहुत बड़े भूत हैं ना, जो हम आपसे डर जाएँगे। आकाश अपने हाथ में पीछे कुछ छुपा रहा था। क्या बात है आकाश, क्या छुपा रही हो तुम? दिखाओ।
पहले आप आँखें बंद कीजिए।
अरे ऐसा भी क्या है?
कीजिए ना भाभी।
नम्रता आँखें बंद करती है। आकाश नम्रता के हाथ में एक तोहफा देता है। अरे आकाश, ये किस लिए है?
अरे भाभी, हैप्पी बर्थडे टू you. आपको क्या लगा कि आपका ये देवर आपका जन्मदिन याद नहीं रखेगा?
नम्रता आँखों में आँसू लिए हुए। अरे तुम्हें मेरा जन्मदिन याद था और गिफ्ट भी ले आए हो?
क्या भाभी, आप भी ना कर दी ना छोटी बात, इसमें इमोशनल होने वाली क्या बात है?
आकाश, तुम तो जानते हो मैं इतने गरीब परिवार से हूँ। मैंने यह जन्मदिन मनाना और गिफ्ट यह सब कभी नहीं देखा।
तो क्या हो गया भाभी, अब यही आपका घर है।
हाँ बिल्कुल, thank you Akash.
Most welcome भाभी जी, मैं कोई उज्जवल भैया थोड़ी हूँ जो आपका जन्मदिन भूल जाऊँगा।
अरे वे बस थोड़ा काम में बिज़ी होंगे तो भूल गए होंगे।
देखिए, वो आपका जन्मदिन भूल गए, लेकिन मैं नहीं भूला। <laughs>
हम्म, ये तो सही बात है देवर जी। तभी वहां पर नम्रता का पति उज्जवल आ जाता है।
अरे नम्रता, सॉरी यार, दरअसल आज ऑफिस में बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, उसी के चक्कर में मैं तुम्हारा बर्थडे भूल गया।
<laughs> अरे इसमें सॉरी की क्या बात है, मैंने आपसे कुछ कहा क्या?
नहीं, कहा तो नहीं।
मेरे जन्मदिन से ज्यादा जरूरी आपकी मीटिंग है, आपको लेट हो रहा है, आप जाइए।
ठीक है नम्रता, आकाश मैं चलता हूँ।
ये सारी चीजें नम्रता की दोनों जेठानियां और सास प्रेमा देख लेती है। क्या फालतू में गिफ्ट दे रहा है उसे, खर्चा किया अलग। हाँ, कभी जिंदगी में इसने देखा भी है कोई गिफ्ट? <laughs> आपने तो मेरे मुंह की बात छीन ली दीदी। भिखारन कहीं की, एक तो कुछ लाई नहीं दहेज में, ऊपर से गिफ्ट और मिल रहे हैं महारानी को। हाँ, चलो देखते हैं क्या गिफ्ट मिला है इसे। तीनों नम्रता के पास चली जाती हैं। क्या गिफ्ट मिला है हमारी देवरानी को? जी जेठानी जी, अभी खोलती हूँ, देखती हूँ। क्या बात है आकाश, तेरे पास बड़े पैसे आ रहे हैं।
अरे माँ, मैंने कुछ पॉकेट मनी बचा रखी थी ना, तो मैंने सोचा कि भाभी के लिए कुछ गिफ्ट ले लो।
अच्छा, घर में और लोगों के भी जन्मदिन आते हैं, वे नहीं याद रहते तुझे?
नहीं माँ, वो तो मुझे याद नहीं रहते, I am sorry.
Namrata gift खोलती है तो उसमें एक महंगी घड़ी होती है।
ओफो आकाश बेटा, तूने नम्रता को ऐसा गिफ्ट क्यों दिया? दिन भर तो घर में ही रहती है, घड़ी का क्या काम है इसे?
अरे तो क्या हुआ माँ, आप भी ना कर दी ना छोटी बात।
जरा पूछो तो नम्रता से, इनके घर में घड़ी भी है क्या कोई, जो अपने इसे इतनी महंगी घड़ी लाकर दे दी? इसने कहाँ ऐसी घड़ी देखी होगी? मुझे तो लगता है इसने कलाई में घड़ी भी पहली बार ही पहनी है।
नम्रता भाभी, आपको कहीं से जलने की बू आ रही है क्या? मुझे तो आ रही है, कुछ तो जल रहा है कहीं पर।
आकाश ऐसी बातें करते हैं क्या अपनी भाभियों से?
आप में से तो कोई मुझे ना ही सिखाए कि कैसे बात करते हैं।
देवर जी, कभी हमें भी दिया है कोई गिफ्ट? मुझे तो आज तक नहीं दिया।
वो क्या है ना कि जो मुझे लायक लगता है मैं उसी को गिफ्ट देता हूँ।
आकाश तो कुछ ज्यादा ही नहीं बोलने लग गया है। इसके बाद आकाश वहां से चला जाता है। ए नम्रता, तेरा हो गया हो तो चल किचन में बहुत सारा काम पड़ा है, कितनी देर से पौधा लगा रही है। हाँ, पौधा ही खा के पेट भर लेंगे। हाँ, जरा सोचना चाहिए ना कि किचन में कितना काम पड़ा है। जी माँ जी, आई बस हो गया। नम्रता किचन में काम करने लग जाती है। सास हॉल में बैठकर टीवी देखकर सोचती है, लेकिन उसे रिमोट कहीं नहीं मिलता। अब ये रिमोट कहाँ चला गया? कल रात आपकी छोटी बहू देवर जी के साथ टीवी देख रही थी, उसी ने यहाँ वहाँ रख दिया होगा। अभी खबर लेती हूँ उसकी। इसके मायके में टीवी नहीं है तो यहाँ बिजली का बिल बढ़ा रही है। हाँ। प्रेमा जोर जोर से नम्रता का नाम लेकर चिल्लाने लगती है। नम्रता दौड़ कर आती है। क्या हुआ सासू माँ, आप ठीक तो है ना? अरे मुझे क्या होगा, मुझे पता है तू चाहती है कि मुझे कुछ हो जाए और तू आराम से घर में मौज करे, है ना? नम्रता के लिए तो अपनी सास की ऐसी बातें सुनना आम बात हो गई थी। बेचारी चुपचाप सुनती रहती है। टीवी का रिमोट कहाँ गया? मुझे नहीं पता जेठानी जी, मैंने तो कल ये रिमोट यहीं पर रख दिया था। तो क्या रिमोट हवा में उड़ गया? तूने जिंदगी में कभी टीवी देखा भी है क्या? अरे देखा होता तो कद्र होती ना चीजों की। वही तो, फालतू का खर्चा करवा दिया। हाँ। थोड़ी देर में ससुर मनोज घर आ जाते हैं। उसके हाथ में नया रिमोट होता है।
मुझे पता था कि तुम बहुत बड़ा ड्रामा खड़ा कर दोगी, इसलिए मैं नया रिमोट ले आया। मैंने सुबह ही देख लिया था कि यहाँ पर रिमोट नहीं है।
अच्छा, क्या बात है, उसे कुछ नहीं कहोगे लेकिन मुझे सुना रहे हो। मैं आपको ड्रामेबाज लगती हूँ।
हाँ, मेरी ही गलती है कि मैंने तुम्हें कभी डांटा नहीं। अगर मैंने ये काम पहले किया होता तो अब ये सब ना करना पड़ता मुझे।
इस भिखारन लड़की के लिए तुम मुझसे लड़ाई करते हो?
क्योंकि दिन भर तुम्हारे उस पर अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं।
अरे कौन अत्याचार करता है ससुर जी, ये कोई जेल है क्या? हमारी सासू माँ इतनी अच्छी है, आप उनके लिए ऐसा कैसे बोल सकते हो?
तुम दोनों चुप रहो। जो प्रेमा नम्रता के साथ कर रही है वैसा ही तुम्हारे साथ होता तो कैसा लगता तुम दोनों को?
ऐसा कुछ नहीं है ससुर जी। मम्मी जी को ऐसा मत कहिए पापा जी। नम्रता की यह बात सुनकर मनोज की आंखों में आंसू आ जाते हैं।
वाकई में बेटी, मैं धन्य हूँ जो मुझे तुम्हारे जैसी बहू मिली। और एक ये है, मन तो करता है सब उज्जवल को बता दूं और बंटवारा हो इस घर का।
नहीं ससुर जी, ऐसा मत कहिए, इतने प्यारे परिवार को ऐसे उजड़ने मत दीजिए प्लीज। शुरू हो गया इनका इमोशनल ड्रामा। हाँ चल चले यहाँ से। इतनी तरफदारी करते हो ना इसकी, देखना एक दिन नाक कटवा के रहेगी हम लोगों की। आप भूल गए कि ये खाली हाथ आई थी।
बस भी करो प्रेमा, पागल हो गई हो क्या? तरफदारी इंसान की होती है, चीजों की नहीं।
इसके बाद प्रेमा गुस्से से नम्रता की तरफ देखती है और रिमोट को वहीं छोड़कर चली जाती है। बेचारी नम्रता इतना कुछ सहती रहती, लेकिन फिर भी अपने साजन का घर कभी नहीं छोड़ती। नम्रता हाथ जोड़कर, हे प्रभु, मेरे घर को कभी उजड़ने मत देना, हम पर अपनी कृपा बनाए रखना। नम्रता अपने पति के साथ अपने बेडरूम में है। नम्रता ने अपने देवर का गिफ्ट अपने पति को दिखाया।
गिफ्ट तो काफी प्यारा है, लेकिन माफ करना नम्रता, आज मीटिंग से आने में इतनी देर हो गई कि मैं तुम्हारे लिए कोई गिफ्ट ही नहीं ला पाया।
अच्छा, आप तो ऐसे कह रहे हैं, आप हैं ना मेरे साथ, आपसे अच्छा और बेहतरीन तोहफा मेरे लिए क्या हो सकता है?
तो चलो आओ, मैं तुम्हें एक तोहफा देता हूँ, अपनी आंखें बंद करो।
नम्रता काफी शर्मा जाती है। अरे ये क्या कर रहे हो आप?
अरे वही जो एक पति पत्नी करते हैं।
मुझे शर्म आ रही है।
अरे छोड़ो ना नम्रता ये शर्म वरम।
घर में प्रीतम आता है। प्रीतम एक बीमा कंपनी में काम करता है और वो हर महीने नम्रता की सास और दोनों जेठानियों से इंश्योरेंस के पैसे लेने आता है।
भाभी जी नमस्ते।
जी नमस्ते। अरे नम्रता जा और थोड़ा नाश्ता पानी लेकर आ। और पापा जी कैसे हैं?
जी घर में सब ठीक है।
असल में प्रेमा प्रीतम को पहले से जानती है। अरे तुम्हारी माँ और मैं तो बचपन के बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन तुम लोग फिर यहाँ से कहीं दूसरे शहर में चले गए।
जी आंटी जी, माँ ने बताया था मुझे ये सब।
फिर उसके बाद तो मुलाकात ही नहीं हुई, पर अफसोस है कि वह इस दुनिया से इतनी जल्दी चली गई।
हाँ वो भी अक्सर मुझे आपके बारे में बताया करती थी।
तू चिंता मत कर, तू बहुत अच्छा काम कर रहा है। तू देखना अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़ जाएगा। तभी नम्रता नाश्ता और चाय लेकर आती है और प्रीतम चाय की प्याली उठाकर चाय पीने लगता है। प्रेमा प्रीतम को पैसे देते हुए, यह लो इंश्योरेंस के पैसे।
ठीक है आंटी जी, चलता हूँ।
अगले दिन दरवाजे की घंटी बजती है। नम्रता दरवाजा खोलती है तो देखती है कि एक पार्सल वाला आया हुआ है। किसके नाम से पार्सल है?
मैडम जी, नम्रता नाम से है।
हाँ मैं ही हूँ, दीजिए। पर ये किसने भेजा है?
आ, मुझे नहीं पता मैम, आप यहाँ साइन कर दीजिए।
वो पार्सल खोलती है तो उसमें से एक लव लेटर और गुलाब के फूल होते हैं। तभी ललिता और अंशु भी वहां आ जाते हैं। यह देखकर वह काफी घबरा जाती है। तो आखिर वह आदमी कौन है जो नम्रता को परेशान कर रहा है? और अब इस बात को लेकर आगे घर में क्या ड्रामा होने वाला है, जानने के लिए बने रहें हमारे साथ अगले एपिसोड में।